ये देखिए यहाँ पर मैंने 16 फंदे लिए हैं, 12 फंदे 6 के मल्टीपल से लिए हैं, दो बार छः छः फंदे लिए हैं तो 12 फंदे हो गए और प्लस 4 फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं, दो फंदे साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए तो 14 फंदे हो गए और दो फंदे स्टिच के लिए तो 16 फंदे नीचे से बेस देने के लिए दो रो उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो आपने जब भी अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस डिज़ाइन को डालना है तो आप चार छः छः के मल्टीपल से इसके फंदे लेंगे प्लस चार फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे तो आपका ये डिज़ाइन अच्छे सेट हो जाएगा। तो चलिए बनाते हैं पहली रो सीधी साइड। एज स्लिप करेंगे धागा आगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदे उल्टे, एक दो, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बुने, चार फंदे सीधे। ये छह फंदों का पैटर्न है, दो चार छः। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार। यहाँ से यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं और लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, स्टिच सीधा बुनेंगे। पहली रॉ कंप्लीट हो गई है। दूसरी रो रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। ये देखिए यहाँ पर मैंने दो फंदे सीधे बुने, चार फंदे उल्टे। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, एक दो, स्टिच उल्टा बुनेंगे। तीसरी रो है सीधी साइड है, फिर से पहली रो की तरह ही सेम बुनेंगे, स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बुने, चार फंदे सीधे। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे तो देखिए दो फंदे उल्टे, एक दो, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, एज सीधा बुनेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी रो है रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बुनेंगे, एज स्लिप करेंगे। दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, एस स्टिच उल्टा बुनेंगे। पांचवी रो है, सीधी साइड है, फिर से सेम पहली रो की तरह ही बुनेंगे, एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए यहाँ पर मैंने दो फंदे उल्टे बुने, चार फंदे सीधे, फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, ऐसे सीधा बुनेंगे। पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बुनेंगे, ऐसे स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, एस स्टिच उल्टा बुनेंगे। अब देखिए छठी रो कंप्लीट हो गई है और हमारा हाफ पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से यही छह रो ऊपर रिपीट करेंगे, लेकिन इस पैटर्न को शफल करेंगे। ये वाला पैटर्न यहाँ पर आएगा और ये वाला यहाँ पर। तो देखिए ये इसकी सातवीं रो है, सीधी साइड है। ऐसे स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर मैंने तीन फंदे सीधे बुने, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एक फंदा सीधा। यहाँ से यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, ए स्टिच सीधा। तो देखिए सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बुनेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा उल्टा। फिर से तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा उल्टा। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, एक, दो, ए स्टिच उल्टा। नौवीं रो सीधी साइड, सेम सातवीं रो की तरह ही बुनेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर मैंने तीन फंदे सीधे बुने, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एक फंदा सीधा। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, ए स्टिच सीधा। नौवीं रो कंप्लीट हो गई है। दसवीं रो रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बुनेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा उल्टा। ये देखिए यहाँ पर मैंने तीन फंदे उल्टे बुने, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा उल्टा। लास्ट में दो फंदे उल्टे, एक, दो, ए स्टिच उल्टा। ग्यारह रो है और सीधी साइड है, सेम सातवीं रो की तरह ही बुनेंगे, ए स्टिच स्लिप करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर मैंने तीन फंदे सीधे बुने, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। फिर से पैटर्न को रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एक फंदा सीधा। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, एक, दो, ए स्टिच सीधा। ग्यारह रो कंप्लीट हो गई है। बारह रो रॉन्ग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे बुनेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा उल्टा, फिर से तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, दो फंदे सीधे, एक, दो, एक फंदा उल्टा, लास्ट में दो फंदे उल्टे, ए स्टिच उल्टा। तो देखिए रॉ बारह कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो फ्रेंड फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी वन टू ट्वेल्व रॉ रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। इसे आप लेडीज़ cardigan में, जेंट्स हाफ sweater, फुल sweater में, बच्चों के sweater में, Cap में, मफलर में अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ share कीजिए। अगर आपको हमारे पैटर्न्स अच्छे लगते हैं तो हमारे channel को like करना, फैमिली फ्रेंड्स के साथ share करना और channel को subscribe करना मत भूलें। तो फिर से मिलते हैं ऐसे ही और नए नए पैटर्न के साथ। Till then bye bye friend.